Hello guys, welcome to CP Sharma classes. आज हम plant kingdom में नेक्स्ट एपिसोड है हमारा Bryophytes के बारे में। ओके, तो Bryophytes के बारे में देखिए, जो Bryophytes हैं दो सबसे मिलके बना है, एक तो होता है ब्रायोन और दूसरा है आपका फाइटोन। ब्रायोन का मीन आप देखोगे तो मॉस होता है और फाइटोन का मीन देखोगे तो प्लांट होता है, ठीक है। अगर हम बात करें Bryophytes की तो ये पहले टेरेस्ट्रियल लैंडिंग प्लांट्स होते हैं, ठीक, तो इन्हें हम बोलते हैं फर्स्ट लैंडिंग जो प्लांट है वो आपके टेरेस्ट्रियल प्लांट है फर्स्ट, वो Bryophytes. ओके, ब्रायोफाइट होते हैं वो नॉन वेस्कुलर होते हैं और ऑटोट्रॉफिक होते हैं, ठीक है। इनमें सीड भी नहीं बनते तो इन्हें हम सीडलेस बोलते हैं। ओके, आप देखिए जो ये Bryophytes हैं उसमें मॉस और लिवरवर्ट्स आते हैं, ज़्यादातर ये मॉइस्ट वाली जगहों पर पाए जाते हैं। आप देखिए दो डायग्राम देख रहे हैं, ये मार्केंशिया के देख रहे हैं आप डायग्राम। ओके, अब देखिए जो आपके Bryophytes हैं उनको हम बोलते हैं amphibians of plant kingdom. Okay, तो ये आपको यहाँ से याद रखना है, एम्फीबियंस ऑफ plant kingdom किसे कहते हैं, वो कहते हैं हम Bryophytes को। ओके, जो ब्रायोफाइट है वो नाम दिया था आपका रॉबर्ट ब्राउन नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने Bryophytes नाम दिया था। ओके, तो हमने क्या क्या पढ़ा, जो Bryophytes हैं वो फर्स्ट लैंडिंग प्लांट होते हैं, ये नॉन वेस्कुलर होते हैं, यानी वेस्कुलर बंडल्स नहीं होते, जाइलम फ्लोएम इनमें नहीं पाया जाता है, ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं और सीडलेस होते हैं, इनमें कोई प्रकार के सीड नहीं बनते, ठीक है। अब हम देखें तो इवोल्यूशन के आधार पे जो ब्रायोफाइटा है उसको इवोल्यूशन के आधार पे थेलोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बीच में रखा गया है। तो आप देखेंगे जो ब्रायोफाइटा है वो इवोल्यूशन के आधार पे, on the basis of evolution it is placed between Thallophyta and Pteridophyta. Okay, जो आपकी Bryophytes हैं, अब देखो आप जो Bryophytes हैं उनकी आप स्टडी करोगे, इन Bryophytes की अगर आप स्टडी करते हैं तो जो स्टडी होती है वो कहलाती है ब्रायोलॉजी। ओके, तो ब्रायोफाइट की जो स्टडी होती है वो ब्रायोलॉजी कहलाते हैं और फादर ऑफ ब्रायोलॉजी आपके हेडविग हैं। अगर हम फादर ऑफ बायोलॉजी या सॉरी ब्रायोलॉजी, बायोलॉजी अलग है, ब्रायोलॉजी जो आपके ब्रायोफाइटा की स्टडी होती है उसे ब्रायोलॉजी कहते हैं और फादर ऑफ ब्रायोलॉजी है हेडविग। अगर हम बात करें कि जो आपके इंडियन ब्रायोलॉजी के जनक कौन है, तो फादर ऑफ इंडियन ब्रायोलॉजी हैं आपके एस आर कश्यप। तो दोनों चीज अलग-अलग हैं, हेडविग है फादर ऑफ ब्रायोलॉजी और father of Indian bryology is S R Kashyap. Okay guys, तो ये आपको क्लियर हुआ। अब नेक्स्ट है आपका जो आपके Bryophytes हैं उनके हम जनरल करेक्टर्स पढ़ेंगे। तो जनरल करेक्टर्स में इसमें देखिए आप, ये नॉन वेस्कुलर होते हैं, यानी आप देखिए इनमें कोई वेस्कुलर सिस्टम नहीं होता है, ओके, जाइलम फ्लोएम नहीं होते हैं, ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं खुद, ध्यान रखना। दूसरी बात, तीसरी बात, ये सीड लेस होते हैं कि इनमें कोई सीड नहीं बनता है, ठीक है। जो ब्रायोफाइटा होते हैं इनकी जो प्लांट बॉडी होती है थेलस के आकार की होती है। थेलस का मीन आप देखोगे, थेलस क्या होता है, थेलस में आप देखो तो ये जनरली थेलस होते हैं, मतलब इनमें जो प्लांट होगा वो पत्ती, जड़, तना इनमें विभेदित नहीं होगा, ठीक है। तो पत्ती, जड़, तना में अगर प्लांट विभेदित नहीं हो तो वो कहलाता है आपका थेलस, ओके। तो इनके बारे में देखिए तो जो ब्रायोफाइटा है वो ज़्यादातर मॉइस्ट जगह पे पाए जाते हैं, शेडी या कूल प्लेसेस पे पाए जाते हैं, कुछ सॉइल और रॉक्स में भी पाए जाते हैं। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखना है, ओके। जो कुछ ब्रायोफाइटा होते हैं एक्वेटिक भी होते हैं और कुछ जो टेरेस्ट्रियल जो प्लांट है शुष्क अवस्था में भी पाए जाते हैं इसके, ओके। जो एक्वेटिक है रक्सिनिया फ्लूटेंस हो गया, रक्सिनिया एब्स्टेंस हो गया, ठीक है। तो इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। ये सारगासम हो गया, ठीक है। जो आप देखोगे कि जो ब्रायोफाइटा होते हैं उनकी मेन प्लांट बॉडी की हम बात करें तो ये हैप्लोइड होती है और इंडिपेंडेंट थैलोइड होती है, ठीक है। यानी इसमें फोलियोज गैमेटोफाइट पाया जाता है, ठीक है। जो फोलियोज गैमेटोफाइट होता है, ओके, तो जो होगा वो डिफ्रेंशिएट रूट सिस्टम होगा, इसका स्टेम सिस्टम होगा या लीव्स होगी, उनमें नहीं होता है, ठीक है। बट ये जो प्लांट होते हैं ना, ये इनमें कुछ राइजोट्स पाए जाते हैं, यानी रूट की जैसी कुछ स्ट्रक्चर होती है और लीफ की जैसी कुछ फाइलोइड स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। जैसे आप देख फ्यूनेरिया, सारगासम या मार्केंशिया, इनमें आपको देखने को मिलेगा। देखिए मैं एग्जांपल से आपको समझाता हूँ। ये आप देख रहे हैं जो ए है, ठीक है, ए फोटोग्राफ है, ये है आपका मार्केंशिया का। मार्केंशिया में आप ये नीचे कुछ स्ट्रक्चर, ऐसे स्ट्रक्चर देख रहे हैं ना, तो ये स्ट्रक्चर आपकी राइजोइड्स कहलाती है, ठीक है। इन स्ट्रक्चर्स को हम राइजोइड्स कहते हैं। ये रूट लाइक हेयर्स होते हैं, ओके राइट गाइस, आ रहा है क्लियर हुआ समझ में। अब देखिए ये दूसरा डायग्राम है, ये डायग्राम बी है जो आपका फ्यूनेरिया का है, और तीसरा जो डायग्राम है वो सारगासम का है, ठीक है। तो इन डायग्राम्स को भी आप याद रखिएगा, डायग्राम्स भी आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है। अब जो फ्यूनेरिया है उसमें ऊपर है कैप्सूल, सीटा, ठीक है, और नीचे ये लीव्स आ गई आपकी, और जो नीचे नीचे है आपके इसमें कुछ राइजोइड्स भी पाए जाते हैं। ओके, तो ये जो लीव्स वाली प्लांट बॉडी होगी ये आपकी गैमेटोफाइट होगी, ये प्लांट बॉडी थी, और ऊपर का जो कैप्सूल सीटा ये हो गया, ये आता है स्पोरोफाइट में। ध्यान रखना जो गैमेटोफाइट है इसमें मेन एक्सिस वाला जो लीव्स राइजोइड्स वगैरह ये इनको काउंट कर लिया गया, स्पोरोफाइट में कैप्सूल सीटा को लिया गया है। ओके, अब देखिए जो मार्केंशिया है, इस डायग्राम में आ जाइए आप, यहाँ पे देखिए जो ये मार्केंशिया का डायग्राम है ये डाइकोटोमसली ब्रांचड होता है। डाइकोटोमसली ब्रांचड मतलब कुछ इस प्रकार से ब्रांचिंग पाई जाती है इसमें, ठीक है, इस प्रकार से एक हो गई, दूसरी जो है वो इस प्रकार से, तो ये डाइकोटोमसली इसमें ब्रांचिंग पाई जाती है। ध्यान रखना इसमें मिड रिब पाई जाती है एक, और मिड रिब पे आप देखेंगे कि यहाँ पे कुछ जेमा कप पाए जाते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में यहाँ से ही क्वेश्चन बनता है। जेमा कप से आपका जेमा कप या गेमा कप, आप जो भी प्रोनाउंसिएशन करते हैं इसका वो कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। गेमा कप ये मार्केंशिया रिक्शिया में बनता है, ध्यान रखना मार्केंशिया रिक्शिया में ये गेमा कप बनता है और ये रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होती है इनकी, ठीक है। अब देखिए इनका थेलस किस प्रकार का होता है। ये थेलस होता है कुछ में मल्टी सेलुलर होता है, डाइकोटोमसली ब्रांच्ड होता है, इंपॉर्टेंट है। डाइकोटोमसली ब्रांच्ड मैंने समझाया कैसा होता है। आप देखिए कुछ थेलस ऐसे होते हैं, इस प्रकार के थेलस, यानी आगे से दो भागों में विभाजित हो गए, तो ये डाइकोटोमसली ब्रांच्ड हो गए। ओके, तो ऐसे थेलस को हम डाइकोटोमसली ब्रांच्ड थेलस बोलते हैं। ओके गाइस, क्लियर हो रहा है आपको। अब नेक्स्ट है आपका जो ये होते हैं कुछ मल्टी सेलुलर भी होते हैं और कुछ यूनिसेलुलर राइजोइड्स भी पाए जाते हैं। इसमें ध्यान रखना जो राइजोइड्स होते हैं यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं। ओके, बट इसमें डाइकोटोमसली जो ब्रांचड है उसको याद रखना है आपको। थेलस होगा इसका मल्टी सेलुलर होगा। थेलस का मतलब क्या है? थेलस का मतलब है कि जो प्लांट बॉडी है ना उसको रूट, स्टेम, लीव्स, ठीक है, या उसके राइजोइड्स हो गए, इनमें आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते। मेनली रूट्स में डिफ्रेंशिएट, रूट, लीफ और इसकी जो <clears throat> ब्रांचेज होगी उनमें आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, तो वो होता है आपका थेलस, ठीक है। <clears throat> जो आप वन मिनट गाइज, अगर आप सेल वॉल की बात करें तो जो लीवर वर्ट्स होते हैं उनमें जो सेल वॉल होती है वो सेलुलोज और पैक्टोज की बनी होती है, जबकि जो मॉसेज होते हैं उसमें हेमी सेलुलोज होगी, ठीक है, और पेंटासोम्स की बनी हुई होती है। तो आपको ये ध्यान रखना है सेल वॉल्स इन लीवर वर्ट्स। जो लीवर वर्ट्स होते हैं मैं आपको बताऊंगा कि लीवर वर्ट्स क्या है, मॉसेस क्या है, बस आप यहाँ पे थोड़ा सा एफर्ट कीजिए, इसको नाम को याद रख लीजिए, बाद में आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। थोड़ी देर में हम पढ़ने वाले हैं लीवरवर्ट और मॉसेस के बारे में। तो लीवरवर्ट्स हैं, उनमें जो सेलवॉल होती है सेलुलोज की होगी और मॉसेस में होगी हेमिसेलुलोज की। ओके, अगर जो आप रिजर्व फूड मटेरियल की इनमें बात करें तो वो स्टार्च होता है। ओके, ये आप देख रहे हैं मार्केंशिया, जो मार्केंशिया है आप देखिए ये मार्केंशिया हो गया, जैसे आप फ्यूनेरिया, तो इनमें रिजर्व फूड जो मटेरियल होता है वो स्टार्च के रूप में होता है। और इनमें एक चीज़ है, इनमें जो वेस्कुलर टिश्यू होते हैं, वेस्कुलर टिश्यू कौन से होते हैं आप देखिए, जाइलम और फ्लोएम होते हैं, वो नहीं पाए जाते हैं। तो इनमें हम बोल सकते हैं कि xylem and phloem are absents. Okay, आप देखिए इसकी दो पीढ़ी होती है, एक गैमेटोफाइट और एक स्पोरोफाइट, दोनों में ही आप देखिए वेस्कुलर सिस्टम नहीं पाया जाता है। ओके, अब इनमें वेस्कुलर सिस्टम नहीं पाया जाता है तो इनमें कंडक्शन, जो कंडक्शन है, वाटर का संचरण है, कुछ भी मिनरल्स हैं उनका संचरण है, तो वो कैसे होता है? तो इनमें कुछ स्पेशलाइज्ड जो पेरेन्काइमा होते हैं उनके द्वारा कंडक्शन का काम होता है। ओके, तो आपको ये ध्यान रखना है, इसमें वेस्कुलर सिस्टम नहीं पाया जाता है और कंडक्शन का जो काम होता है, कंडक्शन का, वो होता है स्पेशलाइज्ड, जो स्पेशलाइज्ड पेरेन्काइमा होते हैं उनके द्वारा। ओके, अगर रिप्रोडक्शन की बात करें, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की, तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इसका फ्रेगमेंटेशन, बर्ड जो गैमा कप है, ट्यूबर, प्रोटोनीमा और एडवेंटेटियस जो ब्रांचेज हैं उनके द्वारा होता है। गैमा कप को आपको स्पेशली ध्यान रखना है, गेमा कप किस में पाए जा रहे हैं, मार्केंसिया रिक्शिया में। कुछ देखिए आप ऐसी स्ट्रक्चर होती है जो आपकी मिड रिब है, उस पर कुछ ऐसी स्ट्रक्चर आपको मिलेगी, उन्हें हम गेमा कप कहते हैं, ठीक है। और ये गेमा कप वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में बहुत सहायता करती है, ठीक है। ओके गाइस, अब नेक्स्ट चलते हैं। अगर इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें नहीं होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में होता है उगेमस टाइप का। ओके ओके गाइस, ध्यान रखना इसमें जो Bryophytes हैं उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऊगेमस टाइप का होता है। इसमें सेक्स जो ऑर्गन होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं और एक सिंगल लेयर स्टेराइल जो जैकेट होती है उसके द्वारा ढके हुए रहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो सेक्स ऑर्गन होते हैं वो मल्टी सेलुलर जो आपकी सिंगल लेयर्ड स्टेराइल जैकेट होती है, ठीक है, उसके द्वारा ढके हुए होते हैं। सेक्स ऑर्गन मल्टी सेलुलर होते हैं, ये भी ध्यान रखना है, सेक्स ऑर्गन्स आर मल्टी सेलुलर, ठीक है। अब अगर मेल सेक्स ऑर्गन की बात करें तो इसमें मेल सेक्स ऑर्गन होता है एंथ्रीडियम, ठीक है, जो ग्लोबुलर होता है उसके फॉर्म्स ये बनाता क्या है, एंथ्रेजोइड्स बनाएगा। और एंथ्रेजोइड्स आप देखोगे स्पर्म्स होते हैं, ये ये मोटाइल होंगे, मोटाइल गैमीट होते हैं और ये बाईफ्लैजिलेट होते हैं। ध्यान रखना ये मोटाइल गैमीट होंगे और बाईफ्लैजिलेट होते हैं, ठीक है। अगर हम फीमेल सेक्स ऑर्गन की बात करें तो फ्लास्क के शेप का एक फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है जिसे हम आर्किगोनियम कहते हैं। इंपॉर्टेंट है। मेल सेक्स ऑर्गन को आप कहते हैं एंथ्रीडियम, ओके, और फीमेल सेक्स ऑर्गन को कहते हैं आर्किगोनियम। ओके गाइस, जो फ्लास्क शेप का होता है। <clears throat> अब आपको कुछ डायग्राम्स दिखाते हैं। ये डायग्राम्स बहुत ही एसेंशियल है, आपको याद होना चाहिए। एनसीईआरटी में डायग्राम्स हैं ये। देखिए ये डायग्राम्स और ये डायग्राम्स, अगर दोनों डायग्राम दे दिए जाएँ और आपको पूछा जाए कि ये डायग्राम्स किसके हैं, पहली बात तो आपको बताना है कि ये जो दोनों डायग्राम्स हैं ये मार्केंसिया के हैं, ठीक है। जो मार्केंसिया प्लांट है इसमें फीमेल कौन सा है और मेल थैलस कौन सा है, इसको आप पहचानने की विधि है, पहचान किस प्रकार सकते हो आप। यहाँ पे देखिए इसमें एंथ्रीडियम और जो आर्किगोनियम है उसको देखोगे आप, ठीक है। एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम, जो मेल है उसमें एंथ्रीडियम पाया जाएगा और फीमेल है आर्किगोनियम वाला होगा। अब एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम की पहचान यहाँ पे देखिए, इस जो यहाँ पे आप देखोगे मेल थैलस कैसा होगा कि मेल थैलस में आप ये जो देखोगे ये आपको जो है कुछ ऊपर उभरे हुए दिखाई देंगे, ठीक है, कुछ ऊपर उभरे हुए ऐसे ऊपर ऊपर वाली कवरिंग दिखाई देगी ना यहाँ पे आपको, अगर इनमें ऐसे दिखाई देगा, ये होंगे कुछ ऐसे, ठीक है। अगर आप फीमेल की बात करते हो तो ये होंगे कुछ ऐसे रेज, ठीक है, ये होंगी रेज नीचे की ओर, ध्यान रखना इसमें कैसे होती है, नीचे होती है यानी बिलो, और इसमें कैसे होगी, अप होगी, ओके। जो आप थैलस है उसको देखिए, थैलस में ये जो है ये राइजोइड्स होते हैं, कुछ रूट लाइक हेयर्स निकले होते हैं, इनको हम राइजोइड्स कहते हैं। ये एक्चुअली रूट्स नहीं होते हैं, ठीक है। ये डाइकोटोमसली ब्रांच्ड थैलस है, डाइकोटोमसली ब्रांच्ड थैलस है। इसमें मिड रिब, ये मिड रिब पाई जाती है, यहाँ पे कुछ गैमा कप्स पाए जाते हैं, ठीक है। आपको याद रखना है गैमा कप्स पाए जाते हैं इनमें। ये जो गैमा कप्स होते हैं ये वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में आपकी हेल्प करते हैं। थैलस क्या होता है बता दिया मैंने कि ये लीव्स, स्टेम और रूट में डिफ्रेंशिएट नहीं होती जब प्लांट बॉडी, तो उस प्लांट बॉडी को हम थैलस बोल देते हैं, ओके। ये से ही आप देखिए मेल के बारे में, जो मेल है ये थैलस वो, वो भी डाइकोटोमसली ब्रांच होगा, स्टाक होगी उसमें। पर ये देखिए ये जो एंथ्रीडियम है यहाँ पे इसमें इसमें चेंजिंग है। आप देखिए एंथ्रीडियम से ही आप इनको पहचान पाते हो। ये देखिए जो एंथ्रीडियम है ये अपर साइड में है और ये जो एन, जो आर्किगोनियम है फीमेल का, इसमें जो रेज है वो नीचे है, इसमें रेज ऊपर जाती हुई मिलती है आपको यूँ, ठीक है। और इसमें कैसे मिलेगी आपको, down to earth. Okay guys, clear हुआ ये डायग्राम की मेल कौन सा है फीमेल कौन सा है, आप कंफ्यूजिंग नहीं होगा आपको, I hope, right guys. Next है जो अगर जो आपके ब्रायोफाइटा हैं उनके लिए बात करें तो वाटर एसेंशियल होता है फॉर फर्टिलाइजेशन, इसीलिए इनको एम्फीबियंस बोला जाता है प्लांट किंगडम के। प्लांट किंगडम के एम्फीबियंस इन्हें इसलिए बोला जाता है कि इनके जो फर्टिलाइजेशन है उसके लिए आपको वाटर एसेंशियल होता है, ठीक है। एक बात और ध्यान रखनी है, जो इसका आर्किगोनिया होता है, ये आर्किगोनिया, ये आर्किगोनिया कुछ म्यूसिलेज सिक्रीट करता है। जो म्यूसिलेज होता है इनका, उसमें पोटेशियम साल्ट्स होते हैं, प्रोटीन होगी, सुक्रोज होगी, ये जो होती है ना ये चीज़ें, ये जो आपका एंथ्रेजोइड्स है उसको अट्रैक्ट करने का काम करती है वाटर में, ओके। तो आर्किगोनिया कुछ म्यूसिलेज जो है, यानी म्यूसिलेज आप देखें लसलसा पदार्थ वो स्रावित करती है, और उसमें क्या होता है, जो हाईली पोटेशियम सॉल्ट होता है, प्रोटीन होता है, सुक्रोज होता है, जो एन, जो एंथ्रेजोइड्स होते हैं ना उनको अपनी ओर अट्रैक्ट करता है, और अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा किस लिए, पॉलिनेशन के लिए, राइट गाइस, फर्टिलाइजेशन के लिए। इनमें जो फर्टिलाइजेशन होता है वो इंटरनल होता है और जूडियोगैमी प्रकार का होता है, राइट गाइस, इंपॉर्टेंट है। फर्टिलाइजेशन होने के बाद इसमें एम्ब्रियो बन जाता है, और जो एम्ब्रियो बनता है उसका डेवलपमेंट होता है एक्सोस्कोपिक। इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, जो एम्ब्रियो है, एम्ब्रियो का जो डेवलपमेंट होगा ना एक्सोस्कोपिक होता है, ओके। अब देखते हैं जो ब्रायोफाइटा है उसका क्लासिफिकेशन। जो ब्रायोफाइटा है उसको तीन प्रकार की क्लासों में हमने बांटा है, हिपेटोकॉप्सिडा, एंथ्रोप्सिडा और बायोप्सिडा, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं लिवरवर्ट, हॉर्नवर्ट एंड मॉसेस, ठीक है। Okay guys, clear clear clear, तीन भागों में बांटा है, हिपेटोकॉप्सिडा, एंथ्रोप्सिडा, ब्रायोप्सिडा। अब देखते हैं हम एक एक के बारे में। अब देखिए जो हिपेटोकॉप्सिडा है, ये देखिए हिपेटोप्सिडा है उसके बारे में देखते हैं। जो हिपेटोप्सिडा है उसकी प्लांट बॉडी थैलोइड और फोलियोज हो सकती है, थैलोइड और फोलियोज हो सकती है, जबकि एंथ्रोप्सिडा है उसकी प्लांट बॉडी थैलोइड ही होती है। एंथ्रोप्सिडा की जो प्लांट बॉडी है वो थैलोइड होती है, और ब्रायोप्सिडा है उसकी जो प्लांट बॉडी है वो आपको इरेक्ट भी मिल सकती है, साथ में लीफी भी मिल सकती है, ओके।
अब हम बात करते हैं आपके जो राइजोइड्स हैं उनके बारे में। जो हिपेटोकॉप्सिडा है उनके राइजोइड्स यूनिसेलुलर होते हैं, जबकि जो आपके ब्रायोप्सिडा हैं, ब्रायोप्सिडा के जो राइजोइड्स होते हैं मल्टी सेलुलर होते हैं। तो आप कैसे याद रखोगे, हिपेटोकॉप्सिडा और एंथ्रोप्सिडा के जो राइजोइड्स होते हैं वो यूनिसेलुलर, जबकि ब्रायोप्सिडा के जो राइजोइड्स होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। ओके गाइस, क्लियर। अब देखिए हिपेटोकॉप्सिडा में जो स्केल्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ओनली हिपेटोकॉप्सिडा में ही स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, जबकि जो आपके एंथ्रोप्सिडा है उसमें स्केल्स नहीं होते और आपके ब्रायोप्सिडा में भी स्केल्स नहीं होते हैं। ओके, अब देखिए कोल्यूमेला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको तो आप याद ही कर लीजिएगा। जो हिपेटोकॉप्सिडा है उसमें कोल्यूमेला एब्सेंट होती है कैप्सूल में, कैप्सूल में कोल्यूमेला नहीं पाई जाती है, जबकि एंथ्रोप्सिडा है उसमें कोल्यूमेला कैप्सूल में होती है, कैप्सूल में कोल्यूमेला इसमें एंथ्रोप्सिडा में होती है, जबकि हिपेटोकॉप्सिडा में नहीं होती, और ब्रायोप्सिडा में कोल्यूमेला पाई जाती है। ओके, अब देखते हैं हम इलेटर्स के बारे में। हिपेटोकॉप्सिडा में जो इलेटर्स होते हैं वो पाए जाते हैं, ठीक है। और जो इलेटर्स होते हैं ना, ये आप देखो स्पोर्ट्स के डिस्पर्सल में आपकी डीएसेंस, जो कैप्सूल की डीएसेंस होती है उसमें मदद करते हैं। तो इलेटर्स के बारे में देखें तो इलेटर्स आपके हिपेटोकॉप्सिडा में पाए जाएंगे, और जो इलेटर्स हैं इनका काम क्या होगा, ये जो स्पोर्ट्स हैं उनका डिस्पर्सल करेंगे और जो आपका कैप्सूल है उसका डिहिसेंस करवा देते हैं। ओके, अब देखते हैं एंथ्रोप्सिडा। जो एंथ्रोप्सिडा है उसमें सूडो इलेटर्स पाए जाते हैं, और ये जो सूडो इलेटर्स होते हैं ये फॉर्मली जो इलेटर्स होते हैं ना उनके सिमिलर ही वर्क करते हैं। ओके, पर इनमें सूडो इलेटर्स पाए जाते हैं एंथ्रोप्सिडा में। ओके, अब देखते हैं ब्रायोप्सिडा। जो ब्रायोप्सिडा होते हैं उसमें इलेटर्स नहीं पाए जाते हैं, बट इसमें जो पेरिस्टोम पाए जाते हैं, पेरिस्टोम टीथ, ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये पेरिस्टोम टीथ वाला क्वेश्चन। यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है, आपको ध्यान रखना है, नीट में क्वेश्चन आया हुआ है कि जो आपके पेरिस्टोम टीथ होते हैं वो किस में पाए जाते हैं, तो ब्रायोप्सिडा में पेरिस्टोम टीथ पाए जाते हैं, और ये जो पेरिस्टोम टीथ होते हैं ये स्पोर्ट्स के डिस्पर्सल में सहायता करते हैं। ओके, नेक्स्ट है आपका स्पोरेंजियम के बारे में। तो जो हिपेटोप्सिडा है उसमें जो स्पोरेंजियम होती है वो कंप्लीटली पैरासाइट ऑन गैमेटोफाइट होती है, और एंथ्रोप्सिडा में भी वही गैमेटोफाइट पे होती है पूरी डिपेंड।
बट जो एंथ्रोप्सिडा है उसमें पार्शियली होगी। ओके, तो एंथ्रोप्सिडा में पार्शियली जो स्पोरेंजियम है वो पार्शियली पैरासाइट ऑन गैमेटोफाइट, जबकि जो हिपेटोकॉप्सिडा है उसमें स्पोरेंजियम इज कंप्लीटली पैरासाइट। तो कंप्लीटली एंड जो एंथ्रोप्सिडा है उसमें पार्शियली होगी, जबकि जो आप देखो ब्रायोप्सिडा है उसमें भी पार्शियली होती है। ओके, तो sporangium is partially parasite on gametophyte. तो गैमेटोफाइट पे कंप्लीट पैरासाइट्स कौन सी होगी, जो स्पोरेंजियम है वो हिपेटोकॉप्सिडा में ही होगी। तो हिपेटोकॉप्सिडा है उसके अगर एग्जाम्पल्स की आप बात करें तो हिपेटोकॉप्सिडा में आपके रिक्शिया हो गया, मार्केंसिया हो गया, ठीक है, पेलिया हो गया, इन सभी को आप रख सकते हैं, ठीक है। एंथोसिरोस को आप रखेंगे आपका जो एंथोसिरोप्सिडा है उसमें, और आपकी जो फ्यूनेरिया सार्गासम हो गया, पॉलीट्राइकम, तो इनको आप याद रखोगे ब्रायोफाइट्स में, वो सॉरी ब्रायोप्सिडा में। ओके, तो ब्रायोफाइट के तो आप पढ़ रहे हैं तीनों जो प्रकार हैं वो हैं हिपेटोकॉप्सिडा, एंथ्रोप्सिडा और ब्रायोप्सिडा। ओके, तो हिपेटोकॉप्सिडा के एग्जाम्पल्स आपको रिक्शिया और मार्केंशिया दोनों एग्जाम्पल याद रखने हैं। एंथ्रोसिरोप्सिडा का एंथ्रोसिरोस याद रखना है और ब्रायोप्सिडा का फ्यूनेरिया, ठीक है, सारगासम और पॉलीट्राइकम, इनको याद रखना है। एक बार टेबल को रिवाइज करवा दूं आपको, तो ध्यान रखना हिपेटोकॉप्सिडा की जो प्लांट बॉडी होती है थैलोइड होती है, एंथ्रोसिरोस की भी थैलोइड होती है, जबकि आप ध्यान रखेंगे ब्रायोप्सिडा की इरेक्ट होती है। तो ब्रायोप्सिडा कुछ अलग ही करेक्टर दर्शा रहा है भाई, तो ब्रायोप्सिडा को याद रखना जरूरी है कि इरेक्ट किसकी होगी, ब्रायोप्सिडा की, जैसे फ्यूनेरिया, सारगासम ये हो गए। अब राइजोइड्स मल्टी सेलुलर ओनली ब्रायोप्सिडा में ही होते हैं, बल्कि जो ये होते हैं और में तो यूनिसेलुलर होंगे। स्केल्स आप देखो एब्सेंट प्रेजेंट के आधार पे, एब्सेंस प्रेजेंस के आधार पे तो ओनली हिपेटोकॉप्सिडा में ही प्रेजेंट होते हैं स्केल, अदरवाइज किसी में नहीं होते हैं स्केल, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। और एक ये इलेटर्स के बारे में ध्यान रखना है कि इलेटर्स एब्सेंट होते हैं ब्रायोप्सिडा में और पेरिस्टोम टीथ पाए जाते हैं किसमें, ब्रायोप्सिडा में। अब आप देखो कुछ मार्केंसिया के बारे में देख लो, क्योंकि आपके सिलेबस में मार्केंसिया के बारे में थोड़ा बहुत दे रखा है। एक तो आपको वो डायग्राम मैंने बताया था, डायग्राम याद रखना है। दूसरा आप देखिए जो मार्केंसिया होता है वो क्या होगा, एक लीवर वर्ड है ना ये, सॉरी गाइस, ये एक <clears throat> थैलोइड बॉडी होगी इसकी और ये लीवरवर्ट होता है, ये प्रोस्टेसली जो ग्रो करता है। अगर इसकी सरफेस की बात करें तो आप देखोगे इसका जो थैलस होगा ना वो डाइकोटोमसली ब्रांचड होता है। डाइकोटोमसली ब्रांचड मैंने बता चुका हूँ कि किस प्रकार से ब्रांचिंग डाइकोटोमसली होती है। इसमें गैमा कप्स पाए जाते हैं, ध्यान रखना है, इसमें राइजोइड्स पाए जाते हैं और स्केल्स पाए जाते हैं ऑन द लोअर एंड जो वेंट्रल सरफेस होगी वहां पे। ओके, Thallus have dorsal groove on the upper surface और rhizoids and scales are on lower surface. तो ये चीज भी आपको ध्यान रखने की बात है। देखो आप इसमें देखेंगे कि जो राइजोइड्स होते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो राइजोइड्स होते हैं वो यूनिसेलुलर होंगे, आपके राइजोइड्स यूनिसेलुलर और बनते हैं आपके जो वेंट्रल सरफेस होगी आपकी मार्केंशिया की, वहाँ से ये निकलते हैं, ठीक है। अगर इनकी बात करें तो ये दो प्रकार के होते हैं, स्मूथ होते हैं एक तो, और एक होते हैं ट्यूबरकुलेटेड। तो जो ट्यूबरकुलेटेड राइजोइड्स होते हैं वो पेगलाइक जो होते हैं in growth and inner wall इनकी जो होती है वो होती है, ठीक है। तो आप देखें इसमें जो राइजोइड्स पाए जा रहे हैं ना वो दो प्रकार के पाए जाते हैं। राइजोइड्स को दो भागों में बांटा है इन्होंने, एक होते हैं स्मूथ, ठीक है, S M double O T S, बिल्कुल बच्चों का खेल है भाई, और एक होता है ट्यूबरकुलेटेड, ठीक है, लिख लेना अरे यार मैं लिख देता हूँ, ओके। तो ये एक होता है आपका स्मूथ वाला और एक होता है ट्यूबरकुलेटेड, बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइस। तो ये आपका क्वेश्चन को आपको ध्यान रखना है कि जो राइजोइड्स होते हैं यूनिसेलुलर होते हैं और कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होंगे, स्मूथ होंगे और ट्यूबरकुलेटेड होंगे, ओके। इसमें ये जेमा कप्स पाए जाते हैं, इनको भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर हुआ गाइस। सेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन है उसके बारे में आपको थोड़ा बहुत देखना है। ये देखिए लास्ट में आपको इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस को ध्यान रखना है। कुछ इम्पोर्टेंस है, मॉसेस के हैं, पीट के हैं, सारगासम के हैं, सारगोल के हैं, ठीक है, पॉलीट्राइकम के हैं। जो पॉलीट्राइकम होता है ना, ये जो आपकी जो किडनी वगैरह हो गया, गॉल ब्लैडर में स्टोन हो गया ना, उसको डिजोल्व करने का काम करता है। हाँ, मेडिसिन इम्पोर्टेंस है इसके। कुछ पॉइंट्स आपको रिमेंबर रखने हैं, वो ये पॉइंट्स देख लीजिएगा। ओके गाइस, तो I hope इससे ज़्यादा ब्रायोफाइटा में आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा। एनसीईआरटी में तो बहुत ही कम दिया हुआ है, यहाँ पे हमने बहुत ज़्यादा बता दिया, ठीक है गाइस। बस ये थोड़ा चैप्टर यहाँ से देख लीजिए और आप थर्ड ईयर के जो मैं क्वेश्चंस बता रहा हूँ उन क्वेश्चंस को आप कर लीजिएगा, ठीक है। वीडियो डल चुकी है, थर्ड ईयर जो क्वेश्चंस हैं वो डल चुकी हैं और जो आपके प्रैक्टिस के क्वेश्चन हैं वो भी वीडियो सॉल्यूशन आपको दिया जा चुका है। तो ठीक है गाइज, NCERT एपिसोड्स को देखते रहिए और cp sharma classes for BSc MSc NEET channel को सब्सक्राइब करिए। Okay guys, thank you, thank you so much. और जो वीडियोज़ हैं उनको अपने दोस्तों तक पहुंचाइए गाइस, प्लीज़ सपोर्ट करिए चैनल को, आपका चैनल है।